काले लड़के या पुरुष को ऐसा लगता है कि मैं Smart नहीं दिखता हूँ, पर ऐसी बात नहीं है। चाणक्य कहते हैं जो Smart है वो तो है ही, पर जो काले हैं उनको अपने आप को मेंटेन रखना चाहिए हमेशा। हमारे भारत में लोगों का सोच है कि जिन लोगों का रंग गोरा होता है सिर्फ वही Attractive लगते हैं, लेकिन ये सही नहीं है, क्योंकि किसी भी इंसान का रंग मैटर नहीं करता है, Personality और बिहेवियर भी कोई चीज़ होती है। इसलिए अगर किसी लड़के या पुरुष का रंग काला है तो वो भी अपनी Personality को डेवलप करके Smart दिख सकते हैं। और यह काम कैसे करना है उसके बारे में हम आपको आज बताएंगे। सबसे पहली है, कोई भी इंसान है हल्का सा मुस्कान चेहरे पे बनाए रखें। कोई भी इंसान ऐसे इंसान से दोस्ती करना नहीं चाहता या फिर चाहती जो हर वक्त गुस्से में रहता है या फिर चिड़चिड़ा रहता है। इसलिए अगर आप लड़की के सामने Smart दिखना चाहते हैं तो आपको चेहरे पर एक मुस्कान रखनी चाहिए, क्योंकि हंसमुख लोगों से बात करना हर कोई चाहता है, हर कोई ऐसे लोगों से दोस्ती रखना चाहते हैं। दूसरी बात है ड्रेसिंग स्टाइल। अपनी ड्रेसिंग स्टाइल को धीरे धीरे सुधारें। अगर आप एकदम से ड्रेसिंग स्टाइल चेंज करते हैं तो लोग पूछेंगे क्या बात है, क्या कभी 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 मजाक भी उड़ा देते हैं, पर धीरे धीरे चेंज करेंगे तो कोई कुछ नहीं बोलेगा। तीसरी बात है, अपने सोचने का तरीका बेहतर करें। अपनी सोच छोटी है तो वो गोरा भी है तो बेकार है, लेकिन वही अगर आपका रंग काला भी है लेकिन आप बहुत ही अच्छा सोचते हैं, ऊंची सोच रखते हैं, तो आप Smart और सुंदर दोनों हैं। ऐसे लोगों से सब बात करना चाहते हैं, दोस्ती रखना चाहते हैं। चौथा है कॉन्फिडेंस। घर में आपको लगता है कि पता नहीं मैं कैसा लग रहा हूँ, कैसा लग रहा हूँ, कैसा नहीं लग रहा हूँ, पर बाहर ऐसे रहना है जैसे मैं अच्छा लग रहा हूँ। आप ये सोचिए मैं Smart हूँ, अपने आप को किसी से कम नहीं समझना है। कॉन्फिडेंस लेवल बना के रखना चाहिए। कितनी भी कितना भी अच्छा कपड़ा पहन ले, सज ले, पर कॉन्फिडेंस लेवल अगर कमज़ोर है तो वो अच्छे नहीं दिखेंगे। कॉन्फिडेंस के बिना सब चीज़ बेकार है। उसके बाद है पांचवा है चेहरे को साफ रखें। अपने चेहरे को साफ और ताजगी बनाए रखें, क्योंकि साफ चेहरा आसानी से दूसरों को आकर्षित करता है। छठा है अपने आप से प्यार करें। जिन लोगों का रंग काला होता है उन्हें लगता है कि मैं तो कुछ भी पहन लूँगा अच्छा ही नहीं लगेगा, पर ऐसी कोई बात नहीं है। गोरे होने से क्या होता है, अगर फेस कट अच्छा नहीं है तो गोरे लोग भी अच्छे नहीं लगते, पर अगर फेस कट, नैन नक्श अच्छा है तो काले पुरुष या लड़के भी Smart लगते। इसलिए आप जैसे भी हैं अपने आप से प्यार करें। इंसान खुद को प्यार नहीं करता है तो वह कैसे सोच सकता है कि दूसरे भी उनसे प्यार करेंगे। इसलिए पहले खुद को पसंद करना शुरू कीजिए।
क्योंकि जब आप खुद से प्यार करेंगे तो लोग आपकी ओर अट्रैक्टिव होना शुरू होंगे, आप अपने आप पे ध्यान देंगे और स्मार्ट दिखेंगे तो दूसरे लोग भी आपकी ओर अट्रैक्टिव होंगे। और हाँ, अगर आप ऑफिस या कहीं जॉब करते हैं या फिर अपने समाज में लेडीज़ और लड़कियाँ तो होती हैं, तो आप लेडीज़ और लड़कियों की हेल्प मतलब सहायता करनी चाहिए, क्योंकि समाज में किसी एक लेडीज़ को भी अगर आप हेल्प करते हैं तो आपके बारे में, आपके चरित्र के बारे में, आप कैसा इंसान है उसके बारे में पूरे समाज में जल्दी पता लग जाता है। क्योंकि लोग, लेडीज़ लोग आपस में एक दूसरे से बातचीत करती रहती हैं, गॉसिप करती हैं, तो बता देती हैं कि वो अच्छा लड़का है। इसलिए खास करके लेडीज़ का ज़रूर हेल्प करें। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, क्योंकि स्मार्ट दिखना तो हर कोई चाहता है, इसलिए ये जानकारी होना ज़रूरी है। तो धन्यवाद दोस्तों। Please like and subscribe my channel.